Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम सिलाई चलाना सीखेंगे। आप लोग के पिछले साल से ही मुझे कमेंट आ रहे थे कि दीदी सिलाई चलाना भी सिखाएँ, जिस तरह से आपने क्रोशिया चलाना सिखाया। तो मैंने यहाँ पे देखिए ये दस नंबर की सिलाई ली है। अगर आप एक ये दस नंबर की सिलाई लेते हैं तो इससे आप लगभग सभी साइज़ के छोटे बड़े सभी साइज़ के काना की पोशाक बना सकते हैं। वैसे मैं आपको मोटी मोटा बता दूँ तो पतली सिलाई से आप छोटे काना की पोशाक बनाएँ और थोड़ी मोटी सिलाई से आप बड़े काना की पोशाक बनाएँ। बड़े काना से मेरा मतलब है बारह नंबर, तेरह नंबर, चौदह नंबर जो बड़े बड़े काना आते हैं। बाकी आप छः सात नंबर, आठ नंबर तक ये दस नंबर तक की सिलाई यूज़ कर सकते हैं। बाकी से भी पतली सिलाइयाँ आती हैं, आप बारह नंबर यूज़ कर सकते हैं छोटे काना के लिए। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। जहाँ भी आपको बारीक बुनाई चाहिए आप पतला ऊन और पतली सिलाई यूज़ करें। जहाँ भी आपको थोड़ी सी मोटी और आपको थोड़ा जल्दी करना हो वहाँ पे आप थोड़ा सा मोटा ऊन और मोटी सिलाई यूज़ करें। मैंने यहाँ पे देखिए ये ऊन लिया है। सबसे पहले हम यहाँ पे सीखेंगे फंदे डालना। फंदे किस तरह से डालते हैं मैं आपको बताती हूँ। फंदे डालने के लिए सबसे पहले हम देखिए ऊन को इस तरह से ऐसे डबल करेंगे। नीचा, नीचे का हिस्सा कुछ लोगों को थोड़ा सा मोटा और मोटा क्या मजबूत रहे इसलिए हम यहाँ पे डबल कर लेते हैं फंदा डालते टाइम। तो ये देखें इस तरह से मैंने डबल कर लिया और डबल करने के बाद इसे हमने अपने राइट हैंड साइड पे कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, ये देखिए ये सिलाई लेंगे और ये देखिए यहाँ पे ये हमारा डबल आ रहा है। हमें क्या करना है, ये डबल के ऊपर इस तरह से अपनी ऐसे सिलाई रखनी है। देखिए ये ऊन है यहाँ पे हमारा थोड़ा सा, इस तरह से हमने यहाँ पे सिलाई रखी। अब अपनी हम राइट हैंड से देखिए इस तरह से करेंगे, ये ऐसे ऐसे किया हमने यहाँ पे ऐसे करके फंसाया और यहाँ देखिए अब अपने राइट हैंड की उंगली को यहाँ लगा लेंगे जिससे यहाँ पे ये हमारा दबा रहे। और इधर से देखिए जो सिंगल ऊन है इसे हमने यहाँ पे ऐसे लगाया और लगाने के बाद हमें इस उंगली से देखिए इस तरह से ऐसे उतार देना है। तो यहाँ पे हमारा ये एक फंदा जो है वो पड़ गया। ये देखिए यहाँ पे हमारा एक फंदा पड़ गया है। इस तरह से हमने किया। और फिर हम ऐसे करेंगे, ये ऐसे करके हमने किया, ये देखिए ये इस तरह से हमने डाला और ये हमने यहाँ से उतार दिया। ये देखिए हमारा दो फंदा पड़ गया है। फिर हमने इस तरह से किया, ये देखिए यहाँ पे ऐसे फंसाया, फंसाने के बाद ऐसे सिलाई को पकड़ लेंगे और पकड़ने के बाद यहाँ पे ऐसे किया हमने और इसे हमने डाल के उतार दिया। देखिए हमारा तीन फंदा पड़ गया। ऐसे ही हम अपना चौथा फंदा भी डालेंगे। बहुत से लोग फंदा डालते वक्त सिलाई को अपने पैर की दो उंगली के बीच में फंसा लेते हैं और फिर फ्री होके अपना दोनों हाथ से फंदे को डालते हैं। तो अगर आपको वो इजी लगे तो अपने दोनों उंगली के बीच में इस तरह से जब आप सिलाई को फंसाएंगे तो ऐसे करके सिलाई खड़ी हो जाएगी। जब खड़ी हो जाएगी तो आपको फंदा डालने में बहुत ईजी होगा। और अगर आप बिगनर हैं तो आप किसी से इस तरह से ऐसे सिलाई अपनी पकड़वा के उनसे और उसके बाद अपना फंदा डालना सीख सकते हैं। तो ये तो मैंने आपको डबल ऊन से बताया जो कि बेसिक होता है। नॉर्मली हम डबल ऊन से ही डालते हैं क्योंकि हमारा नीचे वाला हिस्सा जो है वो मजबूत हो, मोटा हो, इसलिए। तो डबल ऊन वाला थोड़ा सा मुश्किल होता है, इसलिए मैं आपको सिंगल ऊन से भी बता देती हूँ, क्योंकि अगर आप बिगनर हैं तो आपको इजी रहेगा सिंगल ऊन से डालना। तो देखिए हमने सिंगल ऊन लिया, इसे हम थोड़े दूर इधर छोड़ देंगे और यहाँ से देखिए इस तरह से फंदा डालना शुरू करेंगे। ऊन के ऊपर अपनी सिलाई को रखना है और यहाँ पे ये इस तरह से हमने किया, ये देखें इस तरह से यहाँ पे इस सिलाई को और ऊन को दोनों को पकड़े रहना है हमने और यहाँ पे ये हमने इसे फंसाया। फंसाने के बाद इसे हम डाल के उतार देंगे। फॉर्मूला हमारा वही है, फंदे हमें वैसे ही डालने हैं, बस यही चेंज है कि यहाँ पे सिंगल ऊन होने की वजह से हमारा दोनों हाथ फ्री है, हम इजीली डाल पा रहे हैं। हमें यहाँ पे अपना डबल ऊन बैलेंस करके नहीं रखना है कि यहाँ से हमारा दूसरा वाला ऊन छूट ना जाए। तो देखिए सिंगल से इसलिए हमारा ईजी होता है। तो इस तरह से हम करके यहाँ पे सिंगल देखें ऐसे फंदे को डाल लेंगे। और कभी भी हम स्टार्टिंग में ही फंदा डालते वक्त देखें बहुत ज़्यादा इसे खींच के टाइट ना करें। ये इस तरह से मान लीजिए हमने फंदा डाला और डालने के बाद मैंने ऐसे नॉर्मली not they दी। अब कुछ लोग क्या करते हैं कि बहुत ज़्यादा इसे ऐसे खींच देते हैं, तो जब खींच देते हैं तो वही बुनाई करने में दिक्कत होती है और नीचे से क्या होता है एकदम ऐसे सिकन आ जाती है। तो इस चीज़ का हमें ध्यान देना है। ये मैं आपको कान्हा जी की पोशाक के लिए बता रही हूँ कि इस तरह से आप बुनाई कर सकते हैं। देखिए हम हर तरह की ड्रेसेस बनाते हैं, उसमें अलग अलग हमारी बुनाई होती है। तो ये मैं आपको कान्हा जी की पोशाक के लिए बता रही हूँ। तो देखिए ये हमारा यहाँ पे चार फंदा पड़ गया और ये हमने अपना पांचवा फंदा डाल दिया, ये हमने अपना छठा फंदा डाल दिया। ये देखिए ये इसी तरह से मैंने सातवां फंदा भी डाल दिया, ये आठवां फंदा डाल दिया, ये नौवां फंदा डाल दिया और ये लास्ट मैंने दसवां फंदा डाल दिया। दस फंदे मैंने डाल दिए यहाँ पे। देखिए ये कितनी ईजिली हमारे पड़ गए हैं। अब ये वाला जो ऊन बचता है लास्ट में, इसे हम क्या करते हैं, सला, अपना सिलाई के लिए बचा लेते हैं। तो इसे इस तरह से आप रोल करके यहाँ पे एक नॉट लगा सकते हैं, जिससे ये आपका इधर उधर निकलेगा नहीं और यहीं पे सेट रहेगा। तो जब आपको सिलाई करनी हो तो यहाँ से आप इसे खोल सकते हैं। देखिए ये हमारा यहाँ पे हो गया। अब हमारा एक ऊन यहाँ पे बचा हुआ है, हम इससे अपनी बुनाई स्टार्ट करेंगे। एकदम आसान तरीके से आपको बताऊंगी बुनना, बहुत आसानी से आप बुन लेंगे। अगर आप कान्हा की पोशाक बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं। देखिए हमें क्या करना है, अपने राइट हैंड से देखिए सिलाई को मैंने इस तरह से ऐसे फंदे में डाला। ये देखिए यहाँ पे ये हमारे फंदे में गई। फंदे में जाने के बाद ये देखिए ऊन को पकड़ना है और ऊपर की साइड से ये इस तरह से हमने फंसाया है इसमें। अब जब फंसाया है तो अपने हाथ को एकदम हल्का रखना है, बिल्कुल भी टाइट कहीं से कुछ नहीं खींचना है, एकदम हल्का। बस आपको हल्का सा क्या करना है, इसे पकड़े रहना है। ये वाला ऊन जो है हमारा उसे हमने पकड़ा, साथ में हमने अपनी सिलाई पकड़ी। अब देखिए ये ऐसे करके इसे हम जब यहाँ से पीछे करेंगे तो यहाँ से हमारा फंदा देखिए निकल के आ गया। जब इस सिलाई में हमारे फंदे निकल के आएंगे तो हमें क्या करना है, अपनी इस सिलाई के फंदे को इस तरह से ऐसे गिरा देना है। ये देखिए एक फंदा हमने बनाया और एक उतार दिया। अब फिर हमें देखिए दूसरे फंदे में डालना है।
और ये हम उल्टा बुन रहे हैं, इसे हमें, हम उल्टा बोलते हैं। ये देखिए, इस तरह से हम फिर से डालेंगे और ये हमने इसे बुन दिया। एकदम सिंपल और आसान तरीका है गाइस। अब फिर फंदे को गिरा देंगे और फिर यहाँ से हमने ये देखें अपने तीसरे फंदे में डाला सिलाई को। डालने के बाद यहाँ से हमने इस तरह से इसे लिया और लेने के बाद यहाँ से फंदे को निकाल लेंगे और निकालने के बाद इसे हम इस तरह से गिरा देंगे। आप देखिए कितना इजी है। आपकी जब आदत हो जाएगी थोड़ी तो आप भी इसे बहुत जल्दी जल्दी से बुन लेंगे। ये देखिए, मैं आपको फिर से आराम से दिखाती हूँ। इस तरह से ऊपर से हमने फंदे को फंसाया, फंसाने के बाद यहाँ से हल्के हाथ से निकालेंगे। निकालने के बाद देखिए पीछे से हमारा ऊन निकल के आ गया है, इसे हमने गिरा दिया। फिर हम यहाँ पे ऐसे डालेंगे और डालने के बाद ये हमने इस तरह से किया और इसे हमने उतार दिया। ये हमारा उल्टा उल्टा बुन रहा है। आप देखिए कितना इजी है, एकदम सिंपल और आसान तरीके से मैंने आपको इसे बनाना बताया है। अगर आप कहेंगे तो मैं ऐसे आपको छोटे छोटे पैटर्न डिज़ाइन भी बताऊंगी, तो अगर आपको चाहिए होगा तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये देखिए, ये इस तरह से हमें इसे बुनना है, ऐसे करके हमने यहाँ पे उतार दिया। तो ये तो मैंने आपको उल्टा उल्टा बुनना सिखा दिया। अब मैं आपको दूसरी सिलाई में सीधा बुनना सिखाती हूँ कि सीधा सीधा हम किस तरह से बुनते हैं। देखिए, ये हमारी यहाँ पे एक सिलाई जो है वो बुन गई है, एक सिलाई हमने यहाँ पे बुन दिया है। अब मैं आपको यहाँ पे सीधा सीधा भी बुनना दिखाती हूँ कि किस तरह से आप बुन सकते हैं। तो जब सीधा हमें बुनना होता है, देखिए सिलाई हम यहाँ से, ये एक फंदा है हमारा, तो इसके बीच से यहाँ ऐसे ले आएंगे। देखिए फंदे के बीच से मैंने निकाला है, फंदे के बीच से निकालने के बाद यहाँ से इसे हम इस तरह से ऐसे, ये देखिए इस बार ये हमारा ये सिलाई के नीचे से आ रहा है, नीचे से ये ऊपर आया और ये हमने यहाँ से फंदे को निकाल लिया। निकाल, जब फंदा हमारा यहाँ से देखिए निकल गया तो इस फंदे को हम ऐसे गिरा देंगे। एक फंदा हमारा यहाँ पे आ गया। अब फिर हमें यही चीज़ करनी है। देखिए दूसरे वाले फंदे में डालना है हम, तो ये दो फंदे हैं हमारे यहाँ, दोनों के बीच से इधर से ऐसे हमें डालना है, ऐसे करके ये हमने डाला, यहाँ पे इस तरह से किया और ये हमने फंदे को निकाल लिया। यहाँ देखिए जब हमारा फंदा निकल के आ गया तो हम यहाँ पे इसे इस तरह से गिरा देंगे। फिर हमें सेम चीज़ करनी है। यहाँ पे देखिए इस तरह से हमने डाला, ये हमने यहाँ पे बुनाई की और यहाँ से फंदे को निकाला और इसे हमने गिरा दिया। फिर हमने यहाँ पे इस तरह से किया, ये हमने इसे बुना और बुनने के बाद इसे हमने निकाल दिया। फिर हमने यहाँ पे देखें इस तरह से ऐसे डाला, डालने के बाद फिर से बुना और बुनने के बाद इसे हमने उतार दिया। फिर वही सेम चीज़ हमें करनी है। ये देखें ये इस तरह से आप इसे बुनते चले जाएंगे, बहुत ही ईजिली हो जाता है। अगर आपको ऐसे बुनने में दिक्कत हो रही है तो आप पहले एक चीज़ बुनना सीखें, पहले आप उल्टा उल्टा बुनना सीख लें, फिर आप सीधा सीधा बुनना सीखें, आपके लिए ज़्यादा इजी रहेगा। ये देखिए बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से मैंने आपको ये बुनना बताया है।
ये देखिए, मैंने आपको एकदम सिंपल और आसान तरीके से यहाँ पे ये बुनना बताया। हमने दो सिलाई बुनी है, दो सिलाई में देखें ये इतना बड़ा हो गया है। अब हमारी धीरे धीरे ठंडियाँ स्टार्ट हो रही हैं तो बुनाई से रिलेटेड आपको जो भी कुछ सीखना हो, आप क्रोशिया कैसे चला सकते हैं वो मैंने वीडियो में अपलोड किया है, पहले ही बताया हुआ है। और आपको आज मैंने सिलाई भी बना, बता दिया है कि आप सिलाई से कैसे बुनाई कर सकते हैं। बहुत से लोगों को क्रोशिया ईजी लगता है, बहुत से लोगों को सिलाई ईजी लगता है। तो मैं तो आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप दोनों चलाना सीखें, आपको जो ईजी लगे, जो आप जल्दी सीख जाएँ, जिसमें आप कंफर्टेबल हों, आप उससे अपने कान्हा जी के लिए बुन सकते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि मैंने ये वीडियो में बताया है तो आप सिर्फ कान्हा जी के लिए, आप अपने बच्चों की भी पोशाक बुन सकते हैं। मैंने यहाँ पे बेसिकली आपको बुनाई करना सिखाया हुआ है कि आप सिलाई से कैसे बुन सकते हैं। ज़्यादातर लोगों को सिर्फ इसी की ज़रूरत होती है कि हमें सीधा और उल्टा बुनना आ जाए, फंदे डालना आ जाए। अब चलिए मैं आपको यहीं पे फंदे को घटाना भी सिखा देती हूँ कि किस तरह से आप फंदे को घटा सकते हैं, तो वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखें, दो तीन चीज़ें जो ज़रूरी होती हैं वो हमने सीख ली हैं इस वीडियो में। ये देखें, ये इस तरह से ऐसे जब फंदे को घटाना हो तो दो फंदे हम एक साथ बुनते हैं। ये देखिए, मैं उल्टी साइड आ गई हूँ, ये हमारी उल्टी साइड है, तो उल्टी साइड में हम इस तरह से इसे घटाते हैं। उल्टी या सीधी दोनों में आप इस तरह से घटा सकते हैं। देखिए, दो फंदे को हमें एक साथ लेना है। एक साथ लेने के बाद ये इस तरह से हमने बुना और ये देखिए, ये दो फंदे को हमने एक साथ बुन दिया, बेसिकली बस इतना। अब देखिए, एक फंदा यहाँ पे हमारा आया और दो फंदा हमने गिरा दिया। फिर इस एक फंदे को हम अपनी इसी सिलाई में ले लेंगे और इसी सिलाई में लेने के बाद इसके साथ एक और फंदा लेंगे और इन दोनों को हम आपस में बुन देंगे। ये हमने बुन दिया। अब देखिए, यहाँ से हमें इस फंदे को दोनों को गिरा देना है। फिर हमने अपने इस फंदे को ले लिया यहाँ पे और देखिए ये इस तरह से हमने बुन दिया। ये देखिए, और फिर इन दोनों फंदों को हम यहाँ पे गिरा देंगे। फिर यहाँ पे इसे ले लिया हमने और ये बुन दिया। इसी तरह से करते करते लास्ट में हमारे पास सिर्फ एक फंदा बचेगा। तो मैंने एक ही वीडियो में आपको फंदा डालना वो भी दो तरह से बताया है, जिस तरह से आपको इजी लगे आप डालिए। और मैंने आपको सीधा बुनना बता दिया, उल्टा बुनना बता दिया और फंदे को घटाना भी बता दिया। अब यहाँ पे लास्ट में मैं आपको नॉट डालना बताऊंगी। देखिए, मैंने थोड़ा सा जल्दी करके इसे बुन दिया है, बट सेम तरीका। यहाँ पे आपको एक चीज़ का ध्यान देना है, आपको अपने हाथ को बहुत ज़्यादा टाइट नहीं चलाना है, एकदम नॉर्मल हम चलाएंगे, ना बहुत ज़्यादा ढीला ना बहुत ज़्यादा टाइट। तो इस तरह से हमने यहाँ पे इस फंदे को भी निकाला और निकालने के बाद देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस तरह से खींचेंगे और खींचने के बाद यहाँ पे हमें नॉट लगा देनी है। ये देखिए, इस ये जो हमारा एक फंदा है, बस यहाँ से देखिए हम इस तरह से ऐसे कट करते हैं ऊन को, और ऊन को कट करने के बाद ये जो हमने कट किया हुआ है इसे यहाँ इस तरह से पकड़ के खींच के निकालेंगे तो देखिए ये हमारा नॉट लग गया। ये इस तरह से हमारी यहाँ पे बुनाई हो गई है। एकदम सिंपल और आसान तरीके से आपको बता दिया। I hope video आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।